ABPS NEWS.
नमस्कार, मैं शिल्पी त्रिपाठी एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत करती हूं। आज हम बात करेंगे गांव के विकास और पंचायत को लेकर। हमारे साथ मौजूद हैं नवाबगंज बरेली से भाजपा विधायक केसर सिंह गंगवार जी। विधायक जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
Thank you.
विधायक जी, ये बताइए कि गांव के जो आज़ादी के सत्तर साल हो चुके हैं, फिर भी गांव में जो स्कूल हैं उसमें भी बच्चे अभी, अभी भी ज़मीन पर बैठकर पढ़ाई करते हैं, इसका क्या कारण है?
बहुत अच्छा विषय है आपने रखा। ये हमारे देश का और गांव में रहने वाले लोगों का दुर्भाग्य है कि सत्तर साल आज़ादी के उपरांत भी आज तक जो आपने समस्या विद्यालय की रखी, वाकई अपने आप में एक बहुत ही सोचनीय विषय है। और हमारी सरकार, योगी जी की सरकार ने प्राथमिक, उच्च प्राथमिक विद्यालयों की स्थिति सुधारने हेतु बहुत अच्छे अच्छे कदम उठाए हैं। जैसे कि इससे पहले जो ड्रेस हुआ करती थी, वो ड्रेस ऐसा लगता ही नहीं था कि ये बच्चे स्कूल में पढ़ने वाले हैं, किसी होम गार्ड के बच्चे की काट पीट के शर्ट बना दी गई हो, उस तरह का एक ड्रेस थी। लेकिन आज जो प्राइमरी स्कूल का बच्चा अगर कहीं गांव में खड़ा हुआ है या प्राइमरी स्कूल से जाते समय आते समय दिखाई पड़ता है कि हाँ किसी कॉन्वेंट स्कूल का बच्चा लग रहा है, जूते, मोजे, ड्रेस, बैग और ये स्वेटर, ये जो देने की व्यवस्था थी। साथ ही विद्यालय की पढ़ाई का स्तर भी पहले की अपेक्षा सुधार हुआ है, क्योंकि पहले मैंने देखा कि ये बीएसए और बीएसए ये कभी गांव की तरफ जाते नहीं थे, देखते नहीं थे, और जो टीचर या टीचरें नहीं जाती थी विद्यालय वो महीना देती हैं, देते थे ये बीएसए को। लेकिन अब वो चूँकि समय समय पर छापे पड़े हैं, विधायक भी अपने अपने क्षेत्रों में जागरूक हुए हैं, तो ऐसे में एक एकदम मैं कह दूं हंड्रेड परसेंट सुधार आ गया, ऐसा तो नहीं है, लेकिन काफ़ी कुछ पढ़ाई का वातावरण प्राइमरी विद्यालयों में बना है। मॉडल स्कूल भी चिन्हित करे जा रहे हैं। उन लोग जो विद्यालय अच्छे हैं जहां शिक्षा का स्तर उठाने के लिए बच्चों की संख्या अधिक है, ऐसे विद्यालयों को चिन्हित करके वहां फर्नीचर भी देने की व्यवस्था की जा रही है। और अतिशीघ्र मैं समझता हूं कि चार छः महीने के अंदर प्राइमरी स्कूलों का वातावरण एक बदलता हुआ स्वरूप दिखाई पड़ेगा।
विधायक जी, जैसे आपने कहा कि बहुत सारे स्कूलों में जो ये ड्रेस दी गई है, जो जैसे कि होमगार्ड बच्चे दिखते थे कि होमगार्ड के पहले थी, लेकिन जो स्कूलों में जो शिक्षकों की कमी है, इसका क्या कारण है?
पहले थी, पहले। अब एक साथ सारी व्यवस्थाएं नहीं सुधारी जा सकती हैं। स्कूलों में टीचरों की कमी, ये बात बिल्कुल आपकी सही है, है। और शिक्षा मित्रों का जो चयन प्रक्रिया थी उस व्यवस्था में भी बहुत काफ़ी कोर्ट में मैटर जाने के उपरांत अब उसका सुप्रीम कोर्ट से निर्णय हुआ और अब बहुत सारी वैकेंसियां निकाली गई हैं और शायद अठहत्तर हजार नए शिक्षकों की नियुक्ति होने जा रही है। और ये नियुक्ति के उपरांत मैं समझता हूं कि एक व्यवस्था जहां विद्यालय में बहुत से विद्यालय एकल हैं, बहुत से विद्यालयों में टीचर नहीं हैं या टीचर हैं तो बच्चों से कहीं ज़्यादा विद्यालयों के सिटी के जो इर्द गिर्द विद्यालय हैं वहाँ जितने बच्चे नहीं उससे ज़्यादा टीचर भरे हुए हैं। ये पूर्व की सरकारों की अव्यवस्थाएं ही रहीं जिसके कारण ऐसा रहा वातावरण, लेकिन अब वो बहुत कुछ सुधार की तरफ हम लोग अग्रसर हैं और निकट भविष्य में अब वो जैसे अभी इसके लिए जो विषय विषयांतर हुआ करते थे, अलग-अलग एजुकेशन अलग-अलग किताबें हुआ करती थी, अब उस तरफ भी हमारी सरकार ने ध्यान दिया है। अब वो एक ही शिक्षा, एक ही दिशा, ऐसा वातावरण दिखाई पड़ेगा आपको नए सत्र में।
विधायक जी, जैसे कि गांव में जो अस्पताल हैं उसमें डॉक्टर नहीं है, तो इसका क्या कारण है कि जो डॉक्टर हैं वो गांव जाना नहीं चाहते हैं या सरकार इस पर कोई ध्यान नहीं दे रही है?
गांव में ये बात सही है, अस्पताल हैं, वहाँ पर डॉक्टरों की नियुक्ति है और कभी चले गए कभी नहीं चले गए या अपने प्राइवेट प्रैक्टिस में संलिप्त संलिप्त हैं और अस्पतालों को या अपनी जिम्मेवारियों को निर्वाह सही ढंग से नहीं कर रहे हैं। दवाएं भी अस्पतालों में नहीं हैं, लेकिन अब समस्याएं इस तरह की होने वाली नहीं है क्योंकि हमारी सरकार ने निर्णय लिया है कि अब जो डॉक्टर्स नियुक्ति में आएंगे उन्हें ग्रामीण अंचल की पीएचसी पे ही रहना पड़ेगा। उसका एक समय दो साल तीन साल का रखा, मुझे सही एग्जैक्ट नहीं पता, दो साल तीन साल की नियुक्ति पहले देहात के पीएचसी में ही रहनी पड़ेगी, उसके बाद ही वो शहर की अस्पताल में रह पावेगा। इस तरह का हमारे यहाँ नियम बनाया गया है। रही बात दवाओं की, तो दवाओं में जो कि एक व्यवस्था थी सरकार के पास पैसा न होने के कारण या पैसा है तो उसका दुरुपयोग होता था पैसे का, इस कारण से वहाँ पर अस्पतालों में गरीबों के लिए कहने को तो अस्पताल थे, लेकिन दवाएँ या उपचार सही से नहीं हो पाता था। लेकिन अब जो जीएसटी जो लागू हुई है, जीएसटी से बहुत सारे लोग जो टैक्स नहीं दिया करते थे, आज वो टैक्स देना शुरू कर दिए हैं। अब जब टैक्स भरपूर मात्रा में सरकार के पास आवेगा तो आने जाने के रास्ते, विद्यालयों में दवाएँ, भरपूर मात्रा में डॉक्टर की नियुक्तियाँ, विद्यालयों में पढ़ाने के लिए टीचर, ये सारी व्यवस्थाएँ तभी सुचारू रूप से चल सकती हैं जब पैसा हो, चाहे घर चलाने के लिए या सरकार चलाने के लिए। और सरकार चलाने के लिए मैं समझता हूं जो जीएसटी का फैसला माननीय मोदी जी ने लिया है, ये बहुत ही देश हित में और न्याय हित में, सरकार हित में और जनहित का फैसला है। और निकट भविष्य में एक साल में इसके दूरगामी परिणाम बहुत अच्छे दिखाई पड़ेंगे। जो आप क्वेश्चन कर रही हैं, इन क्वेश्चनों का अपने आप ही समाधान होता हुआ दिखाई पड़ेगा। सोच बढ़िया होनी चाहिए, मन बढ़िया होनी चाहिए, और वो योगी जी का, मोदी जी का सोच बढ़िया है, देश हित में है, प्रदेश हित में है, तो अपने आप स्वतः ही अब सुधार आपको दिखाई पड़ेगा।
विधायक जी, जो गांव के लोग हैं वो रोजगार के लिए शहर की तरफ भाग रहे हैं क्योंकि गांव में रोजगार नहीं है, इसका कारण?
इसका कारण तो अभी 21 और 22 तारीख को आपके यहाँ पर जो औद्योगिक मीटिंग हुई थी, जिसमें बहुत सारे उद्योगपति इस हिंदुस्तान के जाने माने इंडस्ट्रीज मालिक, बाहर से भी बहुत सारे लोग आए और आने के बाद उन्होंने इंडस्ट्रीज लगाने का यहाँ पर जो उद्योग नीति बनाई है, उस उद्योग नीति के कारण बहुत सारे लोग यहाँ निर्णय लेंगे और उन्होंने आवेदन किए हैं। वो लोग यहाँ पर जब इंडस्ट्रीज लगाएंगे तो हमारा बेरोजगार नवयुवक जो पढ़ा लिखा घूम रहा है उसे रोजगार मुहैया होगा और देश प्रदेश भी हमारी प्रगति के रास्ते पर आएगा। और जो यहाँ पर जो चीज़ें मैन्युफैक्चरिंग होंगी उससे हमारे पास टैक्स के रूप में एक पैसा भी काफ़ी मात्रा में आवेगा, जिससे कि यहाँ का विकास और नवयुवकों को रोजगार मिलेगा।
विधायक जी, आपके हिसाब से ग्राम पंचायत क्या मायने रखती है?
ग्राम पंचायतों में व्यवस्था सरकार ने, पूर्व की सरकारों ने पैसा तो दिया, लेकिन पैसे की मॉनिटरिंग कुछ भी नहीं हुई।
जिस कारण से गांव का विकास मनमाने तरीके से हुआ, चाहे उसमें ग्राम पंचायत अधिकारी हो, ग्राम विकास अधिकारी हो या गांव का प्रधान हो। इन लोगों ने पैसा तो गया गांव के अंदर, लेकिन जो विकास होना चाहिए वो विकास उस तरह से नहीं हुआ। कोई कार्य योजना नहीं, जो साल के लिए एक कार्य योजना बनाई जाती है ग्राम पंचायत की खुली मीटिंग में, और वो कार्य योजना कोई नहीं बनाई गई, न कार्य योजना के अनुसार कोई काम हुआ, अनासुरतम काम हुआ, उसका कोई भी लेखा जोखा सही ढंग से नहीं पाया गया। लेकिन हमारी सरकार ने निर्णय लिया है और बहुत सारी कार्रवाइयां भी की हैं, जिसमें कि अब ग्राम पंचायतों को सीधे जिले से जोड़ा गया है और जिले को मुख्यालय, प्रदेश मुख्यालय से जोड़ा गया है, और मॉनिटरिंग अब जो जिस तरह से हो रही है, और निकट भविष्य में जो भी कमियां हैं ग्राम पंचायत अधिकारियों पे, एक एक ग्राम पंचायत अधिकारी पे आठ आठ दस दस ग्राम पंचायतें हैं, जिसके कारण वो सही से देख नहीं पाता है, जिम्मेवारी को निर्वाह नहीं कर सकता, तो ग्राम पंचायत अधिकारियों की भी नियुक्ति हो रही है। विकास खंड कार्यालय में बीडीओ के अभाव के कारण बीबीओ एक एक बीडीओ पे तीन तीन चार चार विकास खंडों के चार्ज होने के कारण वो भी मॉनिटरिंग सही से नहीं कर पा रहे। तो ये सारी व्यवस्थाएं कोई एक दिन में नहीं हो गई, ये पूर्व की सरकारों का इसमें कहीं ना कहीं दोष रहा है, और अब आज इन व्यवस्थाओं को चुस्त दुरुस्त करने के लिए काम किए जा रहे हैं, और मैं समझता हूं कि निकट भविष्य में अब अच्छे परिणाम आपको ग्राम पंचायतों में दिखाई पड़ेंगे। और जैसा कि आपने कहा कि ग्राम पंचायतों से लोग शहर की तरफ पलायन कर रहे हैं, ये बात बिल्कुल आपकी सही है, क्योंकि पढ़ाई की व्यवस्था सही नहीं, आने जाने की व्यवस्था सही नहीं, गांव में रहने वालों को बत्ती नहीं, और अब बिजली भी हमारे यहाँ पे मैं समझता हूँ कि इस प्रदेश के में शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि 22 घंटे 20 घंटे बत्ती हम लोग गांव को दे रहे हैं और 24 घंटे जिला मुख्यालय को बत्ती दे रहे हैं, जिसके कारण हमारे खेतों में पानी अगर उसे लगाना है तो जब मोटर का उसने बटन दबा दिया, स्टार्टर उठा दिया, तो जब तक भर नहीं जाएगा खेत तब तक बंद जब तक नहीं करेगा आके तब तक बंद नहीं होगा ट्यूबवेल। नहीं तो पहले मैंने देखा कि बटन दबाया और पानी खेत में गया और जाने के बाद में एक दो किरैया भर पाई और उसके बाद में बत्ती चली गई। फिर बैठा बैठा इंतजार कर रहा, पता लगा कि बत्ती आई नहीं, आई तो रात में आई जब वो घर पर पहुंच गया, फिर दोबारा आया तो फिर बत्ती गायब हो गई। तो इस तरह की किसानों के साथ एक मजाक रहा। अब आज बत्ती की व्यवस्था उनके जो पैदा उन्होंने किया, चाहे धान किया, गेहूं किया, गन्ना किया, उसका उचित मूल्य हमारी सरकार ने दिलाने का काम धानों में भी किया, गेहूं में भी किया और गन्ने का भी। आप देखिए कि अभी चीनी का रेट, जब चीनी मिल चालू हुई थी तो चीनी का रेट सैंतीस सौ रुपये का था और धीरे घटते घटते वो मूल्य जो है अट्ठाईस सौ रुपये पर आ गया और अट्ठाईस सौ रुपये पर आने के बाद प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार ने जब बैठ के फैसला लिया तो आज वही रेट चीनी का फिर पैंतीस सौ पहुंच गया। मैं समझता हूं कि शायद सत्तर साल की आज़ादी में पहली बार ऐसा हुआ कि तुरंत कंट्रोल कर लिया गया, नहीं तो किसान हित में कभी किसी ने ऐसे निर्णय लिए ही नहीं कि रेट अगर डाउन हो गया या जो व्यापार करने के लोग बैठे हुए हैं, बिचौलिया लोग बैठे हुए हैं, उन्होंने मनमाने रेट जब चाहे बढ़ा दिए, जब चाहे तो घटा दिए, लेकिन केंद्र सरकार और प्रदेश सरकार ने जो चीनी पे एकदम कंट्रोल करके और किसानों के गन्ने का समय से भुगतान हो सके उस तरफ ब्रेक लगा के दोबारा फिर से चीनी का मूल रेट उठाने का काम किया है।
विधायक जी, आपके हिसाब से गांव में ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें जरूरत की होनी चाहिए जिससे आम आदमी खुशहाल जिंदगी जी सके?
खुशहाल जिंदगी जीने के लिए गांव में किसी अभी विद्यालय में, जैसे आपने कहा, विद्यालय में पढ़ने के लिए बच्चों को टीचर होने चाहिए, अच्छा वातावरण होना चाहिए, अभिभावक माता और पिता की भी शिक्षा दीक्षा हो, वो भी अपने बच्चे को समय से विद्यालय भेजें। दूसरे गांव में जो गंदगी रहती है, गंदगी का टंबार रहता है, वो स्वच्छता अभियान के तहत अब जो काम हुआ है गांव के अंदर, उससे बहुत लोग जागरूक हुए हैं और बीमारियों पे भी अंकुश पहले की अपेक्षा लगा है। नहीं तो घर में पता लगा कि घर के सामने ही कूड़ा पड़ा है, लैट्रिन पड़ी है, नालियां गंदी पड़ी हैं, जिससे कीड़े मकोड़े मच्छर पैदा हो रहे हैं। ये स्वच्छता अभियान मानिए यो मोदी जी का जो एक अभियान के रूप में उन्होंने लिया हिंदुस्तान के अंदर, वो उत्तर प्रदेश में भी हमारे योगी जी ने उसे लागू किया और स्वच्छता अभियान के अंतर्गत बहुत बड़ी मात्रा में हमारे सुलभ शौचालय बनवाए गए हैं घर घर गरीबों के लिए, और सफाई का भी विशेष ध्यान दिया गया है और विकास कार्यों के लिए भी इस समय पैसा भरपूर मात्रा में जा रहा है। और प्रधानों को, ग्राम पंचायत अधिकारियों को ये अब डर है कि अगर पैसा हमने सही से उपयोग नहीं करा तो हमें कहीं ना कहीं पनिश होन झेलना पड़ेगा, तो अब काम भी सुचारू रूप से चल रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे बरेली से भाजपा विधायक केसर सिंह गंगवार जी, जिन्होंने हमारे सवालों की बड़ी सूझबूझ के साथ जवाब दिए। आगे भी हम आशा करते हैं कि विधानसभा में गांव के विकास को लेकर सवाल उठाते रहेंगे और हम आपको अन्य जनप्रतिनिधियों से आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे। तब तक शिल्पी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।